तो चलिए आज बराएंगे बचे वे चावल से एक मज़ितार सी रेसिपी तो सबसे पहले क्या करना है कि यहां पर दो प्याज लेने और उसे लंबा-लंबा लच्छो में हमें कट कर लेना है तो यहां पर देख सकते हैं प्याज को कट करके साइड में लग दिया है और साथ ही तो यहां पर दो रखे में काट के और एक जो है वह बाद में यूज करूंगी और यहां पर हरी मिज आप अपनी टेस्क के कोडिंग कम या ज्यादा जितना भी आपको पसंदो आप उतना ले सकते हैं फिर इसके बाद एक कडाई में हम करेंगे तेल गरम दो यहां पर सुख और साथ ही यहां पर हमने डाला है एक चमच मस्टर्ड सीड्स यानी राई के दाने और इसको अच्छे से सौटे कर लेंगे और फिर उसके बाद इसमें हम डाल देंगे धेर सारा फ्रेश कड़ी पत्ता तो कड़ी पत्ते से ना गाईस बहुत ही बढ़िया फ्लेवर इसका अगर है आपके पास तो जरूर डालिएगा अब उसके बाद जो प्यास हमने कट करके रखाता ना वो हमें इसके अंदर डालना है और तब तक हम इसे पकाएंगे जब तक की जो प्याज है ना वो थोड़ा सा कलर अपना चेंजड़ा कर ले और उसका जो हलका कच्छा पने तो देख सकते हैं कि एक से डेड़ मिनट के अंदर आपका जो प्यास है वो बहुती बढ़िया से अच्छे से भुन जाएगा अब इसके अंदर डालेंगे हम हल्दी यानि यहां पर अदी छुली चमज डाली है हल्दी पाउडर उसके साथ ही यहां पर डाला है कश्मीरी लाल मेच कश्मीरी लाल मेच कलर के लिए डाला है हमने और फटा फट से इसे मिक्स करके यहां पर हम डाल देंगे बचा हुआ चावल तो यहां पर मैंने ब्राउन राइस यूज किया था तो आप यहां पर नॉर्मल राइस भी यूज कर सकते हैं उसके उपर हमने डाल दे कटे टमाटर और नमक नमक स्वात के लिसार डालना है इसको फटा फटे हाथों से चला के मिक्स कर देना है और यह दिखिए जैसे ही मिक्स हो जाएगा ना इसके उपर डाल देंगे हम धेर सारा फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया तो इस तरीके से जब बनाएंगे आपका बहुती ब फेट लिया थोड़ा सा पानी भी डाल रही हमें ताकि जो दही है वह और बढ़िया से फिंट जाए इसमें कोई भी लंस नहीं है थोड़ा सा डाल देंगे इसके अंदर हम बुंदी क्योंकि बुंदी जो है ना वह दही को एब्सॉप कर लेती है अब उसके साथ टमाटर प पिसा हुआ नमक यह हमने घर में बनाया है तो गाइस इसकी रेसिपी है ना जो पिसेवे नमक की बहुत ही मसालेदार चटपटा पहाड़ी नमक होता है यह इसकी रेसिपी चैनल पे है आप वहां से देख सकते हैं तो वह मैंने डाल दिया इसके अंदर और बस वह नमक डाल आएंगे ना तो क्या बिर्यानी वाला रायता और क्या वेज बिर्यानी दोनों इसके आगे फेले तो इस तरिके का कॉम्बो आप घर में अपने बचे हुए समान से बना सकते हैं तो होप काईज आपको वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और हर रोज बने रही ऐसी इंट्रेसिंग रेसेपीस के लिए तब तक के लिए थैंक यू फॉर वाचिंग